हेलो वाटसब गाईज केसो सभी की सभी तो वेलकम है सबसे खतरनाक वीडियो में क्योंकि इस वीडियो में आने वाला है अपना ब्लड रेवन्च क्योंकि आने वाले पार्ट्स बहुत ही खतरनाक होने वाले हैं तो जल्दी से क्लिक कर लो बेल अकन भी प्रेस कर लेना और इस इंस्टाग्राम पर फॉलो करना बिल्कुल मत बूलना क्योंकि वहाँ भी नई ने अपडेट्स आते रहते हैं तो चलिए गाइस आज की वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं इस मैप से मैं बोर हो गया हूँ जैसा पहले छोड़ा था वैसा कुछ भी नहीं यहाँ वीदर अब मुझे नए मैप चाहिए जहां पर मैं राज कर सकूँ और उससे पहले कुछ लोग चाहिए होगे जो मेरा साथ ने बाए इस काम में चलो फिर देखा जाए कोण यहाँ पर सबसे पावरफुल है वो तो इसकी पेटी भी बन चुकी है कोई नहीं फिर जिन्दा हो जाएगा अरे बॉस आपने मुझे फिर से जिन्दा कर दिया मुझे तो लगा मैं गया हमेशा के लिए तुझे जिन्दा इसलिए किया है ताकि तुझ यहाँ पे सब समाल सके और मैं बाकी जगाओं के कबजा करते हूँ पर बॉस इस मैप में एक प्रॉब्लम है पहले से यहाँ पे दो लोग है जो राज कर रहे है तुनको भी देख लेंगे बस एक मैजिक करना है मुझे और वो मेरे कंट्रोल लोगे चबस उए हंटर नए मैप में इसलिए नहीं गया दा कि तुम हाँ पे सबको पावर्स बाटे हमने तुझे वापच लाने के लिए बोला था अरे तुम लोग समझते क्यों नहीं हो वो लोग गलत इंसान नहीं है बस बस लगता है तेरे उपर ही जादू कर दियान लोगोंने तब ही ऐसी बाते कर रहा है अरे तुम्हें यकीन नहीं हो रहा ना तुम लोग खुद जाके देख लो उदर ठीक है इंजल सुनो इस बार तुम जाओगी नहीं मैप में महाँ पे देख क्या हो कि वो पावर्स का गलत इस्तमाल तो नहीं कर रहे ठीक है मैं एक बार चेक कर लेती हूँ जाके अब मैं भी अपने घर जा रहा हूँ मेरी वाइफ इंदजार कर रही है ठीक है जाओ तुम भी अब ये क्यों कॉल कर रहा है अरे बॉस आपको पता नहीं आपकी मीटिंग थी स्कूल में कुछ लोग हमें गन सप्लाई करने वाले थे हाँ हाँ याद आया याद आया मैं आ रहा हूँ थोड़ी दर में ठीक है ओके बॉस तुम सभी मेरे लिए अलग-अलग मैपों में कब जगरोगे क्योंकि इस छोटे से मैप से मैं बहुत बोर हो चुका हूँ अब मुझे अपना एरिया बढ़ाना है जहाँ पर मैं राज कर सकूँ पर इस काम में तुम लोग मेरी हैल्प करोगे अगर तुम लोगों ने नहीं की तो एक सेकेंड में तुमारी पीटी बन जाएगी तो समझ गए तुम लोग जी बॉस हम समझ गए तो फिर तुम जाओगे इरेंगल और तुम जाओगी सेनो और तुम तुम ही रुकोगे क्योंकि इस मैप को तुम ज़्याद अच्छे चला सकते है और मैं आजाओगा मीरामार क्योंकि वो सबसे बड़ा मैप है वहाँ पे राज करने में लगी मजाएगा अच्छा तो तु है जो कर जो इतना टाइम लगा रहा था आने में किसी काम में बिजी था तो इसलिए लेट हो गया चलो बताओ फिर कितनी गंस अप्लाई कर सकते हो मैं सोच रहा था आप डील कैंसल करते हैं और तुम्हारी मैं पेटी बना देता हूँ फिर तुम्हारे बादिस मैं आपको मैं चला हुआ ओ ये सब क्या हो रहा है तुने तो बोला तक गंस की डील के लिए ये सब सॉरी बॉस पर इनोंने मुझे कुछ ज़्याद ही उसी दे दी इसलिए तुम्हें अब मरना पड़ेगा है सही का तुने बेटा भी तुने नया नया जोइन हुआ है तुझे नहीं पता बेटे जोकर क्या चीज है ये सब छोड़ तुझे करके ही दिखाता हूँ अरे इतनी जल्दी इतने लोगों को मार दिया भागो तु भी बहुत चोड़ा हो रहा था अरे ये का भाग रहा है अभी पगड़ता हुआ है अरे तुम इतनी जल्दी यां कैसा आ गए तेरे पेटे जो बनानी थी बैटे चलो आप रेड़ी हो जब तु ये है मेरा मार मैप अरे इतने सारे कवों के आवाज कहां से आ रही थी अभी तुम कौन हो मेरा नाम बलड रेवन है और आज से तुम मेरी खास असिस्टेंट बनोगी अब लग रही यू पूरी बलड कुईन है तो चलो मेरे साथ इस में आप पे कवजा करने में मेरी हेल्प परो बोस आपको पता है हमारे मैप में कोई अन्जान बंदा आ गया है और वो हमारी जगा पे कवजा करके बैठ गया है तो तुम लोग इतना क्यों घबरा रहे हो जाके उसकी पेटी बना दो ठीक है बस जैसा आपने काव ऐसे ही करता हूँ वे तुम दोनों हमारी जगा पे कवजा करने की तुमारी हिम्मत कैसे हुई हुई क्या कहा तुमारी जगा तुम एक बात बता दो यहां का किंग अब मैं हूँ और तुम लोग अब मेरी पास सुनोगे सारी जी बोस हम आपकी बात मानेंगे अपसे तु जाओ अपने बोस की ही पेटी बना दे अरे तुम लोगों को हुआ क्या है तुम्हें किसी और को मानने के लिए बेजाता तुम सब मेर पे ही एम कर रहे हो आज हम तेरी पेटी बनाएंगे बॉस ने बोला है तो फिर तुम्हारी पेटी भी बनानी पड़ेगी और कोई चारा भी नहीं है अरे तुम्हें हुआ क्या है? क्या सोच रहो तुम इती देर से? मैंने अपने कुछ लोग किसी को मारने के लिए भेज जेते और वापस आके उन्होंने ही मेर को मारना चाहा बस यही सोच रहो ती देर से किस को ठिकाने लगाना है? मुझे बताओ मैं कर देती हूँ अरे पिकाडों में कुछ लोगों ने कबजा कर ले हमारी जगा पे मैं अभी जान निसकता क्योंकि मुझे थोड़ा सा काम है तो तुम जाके उनको देख लो थोड़ा ठीक है तुम टेंशन मतलो मैं जाती हूँ ओ तो तुम लोगों जो यहाँ पे कबजा करके बैठे हो अब यह लगी पोन है बहुत देनों से मैंने किसी के पेटी नहीं बनाई अब तुम सभी की बनाने में मज़ा आएगा क्या वोली तुम हमारी पेटी बनाएगी देख तुले से अगर तेरे में हिमाद है न तो बलड़ क्वीन से लड़की दिखा दे यही तेरा भूज बनादेगी मार के अच्छा तो चलो ठीक है इससे भी लड़के देख लेते हैं अरे असिस्टेंट तुम तो बड़ी कमजोर निकली तुम्हे जो पावर्स दी है ना लगता तुम सही से इस्तमाल लेकर पाज उसका कोई ना इसकी पेटी मैं ही बना देता हूँ अभी तक यह लोग जिन्दा है इस्टारगल ने इन लोगों की पेटी ने बनाई अच्छा तो वो तेरी दोस्ती उसकी तो बेटा पेटी बन चुकी है क्या बोला तुने उसकी पेटी बना दी तुम सभी इसके लिए बहुत पस्ताने वाले हो अरे ऐसे स्टेंड है फड़ा साइड हो जाओ तहीं तुम्हें चोड़ना लग जाए किसे तुम भी काफी अच्छा लड़ लेते हो पर अब बस बहुत हुआ है ये खेल बस इतनी ही ताकती तेरे में मुझे तो लगा थोड़ी देर ओल लड़ेगा क्योंकि मेरे सामने कोई पहली बार इतनी देर तब तिक पाया है तो तेरे को एक चांस वोड़ देता हूँ तुम जा अपनी पावर्स बढ़ा और जब बढ़ जाती रिपार्स मेरे पास आती हूँ जब आएगा फिल्लेंड लेगा असली मुझा चल भाग ले आप यहां से बॉस आपको पता है रोज़ो को आले बिरिज पे ना हमारे कुछ लोगों की पेटिया बना दी गई है अब यह क्या बोल रहे हो जी हां बोस और हमने जाके जब चेक किया ना तो काफी बुरी तरह से मारा गया उनको अच्छा तुम्रों को मैं चेक कर गई आता हूँ यह कौन हो सकता है जिसने हमारे लोगों की पेटि बनाई है कोई भी हो साला उसको तो मैं अब छोड़ने वाला नहीं बस एक बार मिल जाओ तो फ्रेंड्स आयूप आपको वीडियो में मज़ा होगा तो एप लीज से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को भी सस्क्राइब कर लेना और जिंजिन भाय नो इस वीडियो में हेल्प कर ये उनका सकी इंसर्ट ये रहा तो इन सभी के लिए आर कमेट में कुछ उची सी बाते लिखो जल्दी से जल्दी और गाइस नेक्स पार्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो जल्दी से और बस आज की वीडियो में इतना ही था मिलते हैं नेक्स वीडियो में